Hello everyone, welcome to the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है the Zorawar classes में। और एज पर शेड्यूल आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आपकी कंप्यूटर, क्योंकि वेडनेसडे को या तो हमारा जीके विद करंट अफेयर्स रहता है या हमारा कंप्यूटर रहता है। और जैसे कि आप लोगों को पता है कि लास्ट वीक हम लोग वेडनेसडे वाले दिन अपनी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 कर चुके हैं, जो कि एक मैंने करंट का पार्ट आपको बता के कराया था। आज नंबर आता है फिर हमारा कंप्यूटर का इस वेडनेसडे। नेक्स्ट वेडनेसडे फिर वही जीके का पार्ट रहेगा कोई या करंट अफेयर्स का रहेगा, इसी तरीके से लेके चलेंगे। अब जो कंप्यूटर है, कंप्यूटर हम क्वेश्चन फॉर्म में ही पढ़ेंगे, एमसीक्यू फॉर्म में पढ़ेंगे। उसका रीजन ये है कि, अ, कंप्यूटर का ना कोई रिच कंटेंट नहीं है कि जिसको मैं आपको पहले समझाऊं, पढ़ाऊं और उसके बाद जो है उसके एग्जाम्पल्स देके आप लोगों को समझ आ जाए। नहीं, इसमें क्या है, क्वेश्चन है सिंपल, उसका पता है कि भाई एच टी टी पी, चार सौ चार एरर क्या होता है, तो मैं आपको बता दूंगा, आपको पता लग जाएगा सिंपल सा। एक थोड़ा जो मैंने नोट किया है आजकल जो, अ, बैंक में भी और आपके केवीएस में भी लास्ट ईयर के मैंने पेपर देखा था जो 10 नंबर का आया था जीके। अब बुकिश क्वेश्चन ना होके ज्यादा क्वेश्चंस ना एप्लीकेशन बेस आने लगे हैं। अब एप्लीकेशन बेस से क्या मतलब है मेरा कि जो हम लोग कंप्यूटर में करते हैं आजकल जो चीजें वो ज्यादा पूछे जाने लगी हैं। अब जैसे पहला ही क्वेश्चन है कि what is H T T P चार सौ चार एरर, तो मैं 100% कह रहा हूं कि कई लोगों ने ये चीज देखी होगी, ये एरर देखा होगा। जब आप कोई साइट खोलते हैं वहां पे लिखा हुआ आ जाता है 404। जब आप कभी-कभी कोई रिजल्ट आता है एकदम से या फॉर्म आते हैं और आप भरना चाहते हैं उस फॉर्म को या रिजल्ट देखना चाहते हैं तो ओवरलोड हो जाती है साइट बहुत ज्यादा, तब ये लिखा हुआ आता है। तो ये क्या है, ये डेली टू डेली लाइफ से क्वेश्चन बन रहे हैं। अब अब वो वाले क्वेश्चन नहीं बन रहे हैं कि भैया इनपुट और आउटपुट डिवाइसेस कौन से हैं या ये क्या है या वो क्या है। क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, जैसे आप डेली टू डेली लाइफ में कंप्यूटर, लैपटॉप यूज कर रहे हैं, कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, आप माउस से यूज ना करके आप सीधा कंट्रोल सी दबाते हैं कॉपी करने के लिए कोई चीज। तो ये चीज पूछ ली जाती है कि जो शॉर्टकट है कंट्रोल प्लस पी ये किस चीज के लिए है, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन सब ज्यादा आ रहे हैं। आपसे फुल फॉर्म पूछी जाती है आजकल कि यूआरएल क्या है, डब्ल्यू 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 डॉट कॉम जो हम लिखते हैं तो उसमें डब्ल्यू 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 किस चीज के लिए यूज होता है। तो ये सारी चीजें ज्यादा आती हैं। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि जो आज ये आपके 20 क्वेश्चंस हैं, टॉप 20 क्वेश्चंस रहेंगे। और इसके बाद अगर आप कोई कंप्यूटर का कोई छोटा मोटा एग्जाम अगर कोई पेपर करना देखें तो उसमें से एक दो क्वेश्चन आपके इनमें से जरूर फंस जाएंगे। हमारा जो लक्ष्य रहेगा एग्जाम के टाइम तक वो रहेगा कि हम 1000 प्लस क्वेश्चंस कंप्यूटर के इस तरीके से कर लें ताकि हम 10 में से अपने 7 टू 8 मार्क्स आराम से सिक्योर कर लें और 10 में से 10 भी ले सकें। ठीक है, तो हमारा यही रहेगा कि 20-30 क्वेश्चंस हमेशा जब भी कंप्यूटर क्लास होगी तो हम लेते रहेंगे और जब हमारी नोटिफिकेशन आ जाएगी एग्जाम की तो उसके बाद हम इस चीज़ को ज़्यादा बढ़ा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अब उन लोगों को बता दूं जो लोग फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, ये हम kvs preparation की तैयारी कर रहे हैं और फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं कंप्यूटर वाली, वो eight six three eight double zero double eight three two इस नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं अपना नेम, Your post, prt और tgt, या आपका जो मीडियम होगा instruction, instruction medium of instruction, Hindi और इंग्लिश मीडियम से आप जिससे भी हैं, ठीक है। अपना नाम, prt tgt पोस्ट के लिए कौन सी पोस्ट के लिए तैयारी कर रहे हैं, और हिंदी और इंग्लिश। अब मेरे भाई पूछना चाहेंगे सर tgt वालों के लिए कंप्यूटर क्या है, तो मैं बता दूं कि अगर आप tgt का फॉर्म भर रहे हैं तो आप बीएड है, सिंपल सी बात है। और अगर बीएड है तो भैया tgt के साथ prt के फॉर्म भरने में प्रॉब्लम क्या है, prt का भी दो ना एग्जाम, और prt का एग्जाम दोगे तो prt के एग्जाम में आपकी कंप्यूटर 10 नंबर की आएगी। तो जितने सारे टीजीटीज हैं वो सारे prt तो मैं मान के ही चल रहा हूं कि prt का एग्जाम तो वो सारे देंगे ही देंगे, ठीक है ना। और उसके बाद अगर आप व्हाट्सएप चैनल नहीं तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक भी दिया हुआ है, आप वहां जाके टेलीग्राम चैनल KVS preparation के नाम से उसको ज्वाइन कर लो। चलो आज का जो सेशन है वो स्टार्ट करते हैं जल्दी से। What is H T T P four hundred four error? H T T P four hundred four error क्या है? अगर आपको आंसर पता है आप नीचे करते रहें कि फर्स्ट का ए बी सी जैसे हम हमेशा करते हैं वैसे भी बता सकते हैं, अदरवाइज आप देख लें। ये जो है एक सर्वर नोट फाउंड का इंडिकेटर है, ये मूव्ड परमानेंटली का इंडिकेटर है कि, अ, कोई भी चीज मूव परमानेंटली हो जाती है। ये फॉरबिडन का इंडिकेटर है कोई, ये एक एरर मैसेज है इंडिकेटिंग फॉरबिडन, या एक एरर मैसेज है जो इंडिकेट करता है कि सर्वर फाउंड। तो इनमें से कौन सा इसका आंसर रहेगा? तो मैं आपको बता दूं कि एच टी टी पी, जिसकी फुल फॉर्म भी मैंने नीचे दी हुई है, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये आपका एक एरर मैसेज होता है जो इंडिकेट करता है कि सर्वर जो है वो फाउंड नहीं है, not server not found, server पाया जा रहा नहीं है, ये इस चीज को इंडिकेट करता है, ठीक है। और इसकी फुल फॉर्म आप जरूर याद रखें, जो जिसकी फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अपना नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। जो चीज मैंने आपको बताई थी बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, बहुत टाइम से आता है, मोस्टली लोगों को उसका आंसर पता होगा, जल्दी से आंसर कर दो जिन लोगों को पता है। डब्ल्यू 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 डॉट कॉम, आपने बहुत सारी आपने ऐसी वेबसाइट्स देखी होंगी जो डब्ल्यू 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 से स्टार्ट होती हैं। ये स्टैंड फॉर क्या, इसकी फुल फॉर्म क्या है? World whole web, wide world web, web world wide या वर्ल्ड वाइड वेब, इनमें से क्या इसकी फुल फॉर्म जो है वो रहेगी? इसकी फुल फॉर्म रहेगी आपकी, जी हाँ बिल्कुल, वर्ल्ड वाइड वेब, इसका आंसर डी होगा, ठीक है। सिंपल सा, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, कई बार आपसे पूछा जा चुका है हर पेपर में और आने की संभावना रहती है क्योंकि बहुत ही बेसिक और कॉमन क्वेश्चन है। Third question, where is RAM located? RAM कहाँ पे लोकेट है इनमें से? इस जितनी भी ये जगह है आपने पढ़ी होगी, रैम होती है, ठीक है ना, रोम होती है, अलग-अलग चीजें होती हैं कंप्यूटर की, ये सारी चीजें हम धीरे-धीरे पढ़ेंगे इसके बारे में, ठीक है। और एक ऐसा सेशन भी ले सकता हूँ जिसमें मैं आपकी सारी फुल फॉर्म्स ही बता दूं या कुछ कर लूं, ऐसे भी हम धीरे-धीरे डिसाइड करेंगे कि कैसे हमें कंप्यूटर को लेके आगे चलना है। आज तो अपना टॉप 20 क्वेश्चन रखो और मस्त मजे लो, ठीक है। तो रैम कहाँ पे लोकेटेड होती है? एक्सपेंशन बोर्ड में, एक्सटर्नल डिवाइस ड्राइव में, मदरबोर्ड में, या इन तीनों चीजों में, ऑल ऑफ द अबव? जल्दी बता दो। हाँ जी बिल्कुल, यस, रैम जो है वो मदरबोर्ड में, सीपीयू में रहती है हमारी। तो where is RAM located? RAM, RAM located is in CPU, okay. और सीपीयू होता कहाँ है? मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड है तो मदरबोर्ड आंसर हो जाएगा, सीपीयू है तो सीपीयू आंसर हो जाएगा।
Next question, fourth question, what is the full form of URL? कई बार कई पेपर्स में ये पूछा जा चुका है और लोग इसको गलत कर देते हैं। आज इसको गलत नहीं करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि एल का मतलब जान लो, एल का मतलब होता है लोकेटर। अब लोकेटर एक में ही दिया हुआ है तो आंसर तो पता लगेगी हमें कि फोर्थ का आंसर क्या है। फोर्थ का आंसर है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। तो उसको याद करने की ट्रिक यही है कि you for uniform है और एल फॉर लोकेटर है। लोकेटर है, लिंक नहीं है ये कोई, ये लोकेटर है, तो यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर रहेगा। आज के बाद मत भूलना यूआरएल की full form. Next question, fifth question, हाँ जी लैंग्वेज पूछिए इसमें। हाँ, in which of the following form data is stored in computer? Decimal में, बाइनरी में, हेक्साडेसिमल में या ऑक्टेल में? जल्दी बता दो अगर पता है तो, नहीं पता है तो याद कर लो। बाइनरी में पूछी जाती है। जो लैंग्वेज होती है इसकी बाइनरी होती है। जो आपका डाटा स्टोर्ड होता है कंप्यूटर में वो बाइनरी लैंग्वेज में, इस बाइनरी फॉर्म में रहता है, ठीक है, लैंग्वेज नहीं बाइनरी फॉर्म में रहता है। तो इस चीज को याद रखना है। और इसके बाद ना आप, मैं कह रहा हूँ एक छोटा मोटा कोई दे के देखना एक बार ये 20 क्वेश्चन के बाद, तो आपको ना जरूर कोई ना कोई कोई ना कोई क्वेश्चन टकरा जाएगा आपसे, जरूर जरूर, ठीक है। Next question, what is Linux? मेरे हिसाब से ये आ चुका है, कहीं तो मैंने पढ़ा है, किसी एग्जाम में तो आया है, शायद लास्ट ईयर ही आया हो, केवीएस के एग्जाम में आया हो या कहीं आया हो, मैंने जरूर पढ़ा है। बहुत कॉमन क्वेश्चन है। लिनक्स क्या है? मालवेयर है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्लीकेशन प्रोग्राम है या फर्मवेयर है? जल्दी बता दो। इसका ऑप्शन है operating system. Linux is operating system. अब ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? विंडो, जैसे माइक्रोसॉफ्ट विंडो एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, एप्पल का आईओएस जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है, एंड्रॉइड जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। इसी तरीके से लिनक्स जो है वो भी एक ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है। ये चीज हमें याद रखनी है। चलो जी नेक्स्ट चलते हैं। Linux is a operating system. Seventh question, who is the father? देखो अब ये क्वेश्चन जो है ये बहुत ही ट्रेडिशनल क्वेश्चन है, बहुत ही आ, मतलब मैं कहूँगा कि पुराना क्वेश्चन है और कभी आने की बहुत कम चांसेस है। लेकिन हम कंप्यूटर पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए who is the father of computer, who is also known as the father of computer. तो ये विंट सर्फ है, फिर है टिम ली, टिम बर्नर ली, उसके बाद चार्ल्स बैबेज और लास्ट है स्टीव जॉब्स। स्टीव जॉब्स का तो मोस्टली लोगों को पता होगा कि ये तो एप्पल के संस्थापक हैं, तो ये तो आंसर है नहीं इसका, ठीक है ना। उसके बाद विंट सर्फ जो है ये इंटरनेट के फादर कहे जाते हैं, ठीक है, ये याद रखनी है, ये इंटरनेट के फादर कहे जाते हैं। और इसका answer the father of computer is Charles Babbage, ये याद रखना है, ठीक है। फादर ऑफ कंप्यूटर कौन है? चार्ल्स बैबेज है। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगले क्वेश्चन पे, एट्थ क्वेश्चन पे। हाँ जी, what is the name of the first super computer of India? First super computer of India का नाम क्या है? नाम याद रखना है हमेशा परम, ठीक है, परम नाम याद रखना है, बाकी चीजें ये सब कुछ नहीं है, याद रखना है। First super computer of India is Param Shivay, ठीक है।
चलो जी नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Next question is dash is the largest font size available in the font size tool on formatting tool bar in MS Office. अब देखो मैंने कहा था ना कि एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन बहुत ज्यादा आने लगे हैं आपके, तो अब इसमें पूछा है कि जब आप एम एस ऑफिस यूज करते हो, जो कि एक एप्लीकेशन है एम एस ऑफिस, माइक्रोसॉफ्ट ने बनाई है, माइक्रोसॉफ्ट विंडो की एक एप्लीकेशन है एम एस ऑफिस नाम से, जैसे आप पावर पॉइंट है, एक्सेल है, ऐसी ऑफिस है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस। तो उसमें जो टूल बार होता है जिसमें हम ये जो फॉन्ट्स लिखे हुए हैं यहाँ पे, इनको छोटा बड़ा करते हैं, तो मिनिमम कितना है, ठीक है ना, और मैक्सिमम कितना है। तो इसमें लार्जेस्ट यानी कि मैक्सिमम पूछा है। तो मैं बता दूं आपको कि जो ये आपका एम एस वर्ड होता है इसमें आठ से लेके और सेवेंटी टू तक, एट से सेवेंटी टू तक रहता है आपका फॉन्ट साइज। तो मिनिमम तो हो गया एट, यानी कि स्मॉलेस्ट हो गया एट, और मैक्सिमम आपका लार्जेस्ट हो गया सेवेंटी टू। ये चीज़ याद रखनी है। तो उसका आंसर हो जाएगा बी, नाइन्थ का एम एस ऑफिस में। लेकिन सबका अलग अलग होता है। अगर बात करूँ मैं पावर पॉइंट की, तो पावर पॉइंट में ये नाइन्टी सिक्स तक रहता है हाईएस्ट। तो अलग अलग जितने भी आपके ये एप्लीकेशंस हैं वो अलग अलग फॉन्ट्स पे चलती है। ऐसा नहीं है कि अगर एट टू सेवेंटी टू है एम एस ऑफिस तो आपका ये पावर पॉइंट भी इतना ही होगा, नहीं, पावर पॉइंट का अलग है। और नेक्स्ट क्लास मैंने सोची हुई है कि आपको एम एस ऑफिस पूरा खोल के दिखाऊंगा, उसमें क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं, क्या-क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, प्रॉपर मतलब जो एम एस ऑफिस होता है वो ही दिखाऊंगा, उसी से आपके क्वेश्चंस बन सकते हैं, वो ही डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास कराएगा हमारा, ये मैंने सोच लिया था, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं, टेंथ क्वेश्चन। हाँ जी, लैन की फुल फॉर्म पूछिए यहाँ पे, इसमें पूछिए लैन की फुल फॉर्म। लैन की फुल फॉर्म मैं आपको बता दूं आप लोगों को, लैन की फुल फॉर्म है हमारी लोकल एरिया नेटवर्क, ठीक है, इसको याद रखना है। अब ये चीज़ें हम याद ही कर सकते हैं, इन चीज़ों को समझ नहीं सकते, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें जो हमें याद करनी है। तो टेंथ का आंसर हो गया डी। इलेवेंथ पे आते हैं, एच टी एम एल क्या है, एच टी एम एल की फुल फॉर्म कौन बताएगा? Hitech meaningful language, hyper text meaningful language, hitech markup language या हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, जल्दी से अगर पता है तो बता दो, नहीं पता है तो आंसर डी है। एच टी एम एल की फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। तो ये जो ये ना बहुत कॉमन है, ये चीजें आपने जरूर जरूर, अगर आप कंप्यूटर या मोबाइल चलाते हैं तो जरूर जरूर ये चीजें आपने जरूर जरूर देखी होंगी, ठीक है ना। तो इन्हीं से क्वेश्चंस बन जाते हैं और यही पूछ ले जाते हैं, और फिर हम ये सोचते रहते हैं यार ये चीज़ कहीं देखी तो ज़रूर थी, देखी तो ज़रूर थी, क्या था क्या था क्या था, और उसी में फंस के गलत हो जाता है। तो बहुत ही कॉमन से क्वेश्चन है। बारहवां क्वेश्चन ले लेते हैं, अरेंज करना है असेंडिंग ऑर्डर में, टी बी, के बी, जी बी और एम बी। सबसे पहले तो असेंडिंग ऑर्डर जान लो क्या होता है, बढ़ता हुआ क्रम। डिसेंडिंग ऑर्डर होता है घटता हुआ क्रम। अब हमें जाना है बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। अब बढ़ता हुआ क्रम मतलब कि इसका मतलब होता है ये चीज़ बड़ी है, ये चीज़ छोटी है, ये जिधर मुंह खुला होता है ये होता है बड़ा, और जिधर ये, ये कौन, कौन ये नोक होती है इसकी, एरो होता है, ये होता है छोटा। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे छोटा होता है आपका के बी, ठीक है, के बी के बाद आता है आपका एम बी, एमबी के बाद आता है आपका जीबी और जीबी के बाद आता है आपका टीबी। तो बता दो भाई आंसर क्या है इसका। मैंने बता दिया केबी से स्टार्ट होता है, केबी सबसे छोटा होता है इनमें, फिर एमबी आता है, फिर जीबी आता है और लास्ट में टीबी आता है। जल्दी फास्ट बता दो, देख लिया होगा। यस, आंसर सी है इसका, केबी, एमबी, जीबी, टीबी, ठीक है ना। और एक केबी में एक हज़ार चौबीस एमबी होते हैं और आगे भी ये ऐसे ही बढ़ते रहते हैं, एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस, इसी तरीके से आगे भी बढ़ते रहते हैं, ठीक है ना। तो अगर मैं पूछूं कि एक जीबी में कितने टीबी होते हैं तो वो भी एक हज़ार चौबीस आंसर रहेगा इसका, ठीक है। ओ सॉरी, एक टीबी में कितने जीबी होते हैं एक टीबी में, तो एक एमबी में कितने केबी होते हैं, एक हज़ार चौबीस, ये आंसर रहेगा। और इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम भी रहती है कि एक हज़ार, कुछ लोग एक हज़ार कह देते हैं, कुछ लोग एक हज़ार चौबीस कहते हैं, तो उसका राइट आंसर जो है वो हमेशा एक हज़ार चौबीस रहता है, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट पे आते हैं अपना। Yes, most common question again, और सब गलत करते हैं। एसएससी में भी देखा है मैंने, जीके में आया हुआ है, एसएससी में क्वेश्चन, जीके एसएससी की जीके में आया हुआ है कि eight bits make up, eight bits जो है वो क्या बनाती है, एक बाइट बनाती है, एक मेगाबाइट बनाती है, एक किलोबाइट बनाती है, इनमें से कुछ नहीं। तो भैया मैं बता दूं, एट बिट्स मिलके एक बाइट बनाती है, ठीक है, इस चीज को ध्यान रखना है। एट बिट्स मिलके एक बाइट बनाती है, एक बाइट का निर्माण करती है, eight bits. Question number fourteen, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे आ गए हैं। Yes, every computer connected to the internet is identified by a unique four part string known as, क्या है? एक जब हम इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं किसी भी कंप्यूटर को, तो एक आइडेंटिफाई यूनिक फोर पार्ट स्ट्रिंग होती है, वो क्या कहलाती है? होस्ट नेम कहलाती है, आईपी एड्रेस कहलाती है, डोमेन कहलाती है, डोमेन नेम कहलाती है, इनमें से कोई नहीं। तो फोर्टीन का आंसर होगा आपका आईपी एड्रेस। वो आईपी एड्रेस से कराती है। आपने देखा होगा जो पुलिस वगैरह है और ये चोरों को या जो कोई गलत काम करते हैं, साइबर क्राइम्स करते हैं, उनको ट्रेस कहाँ से किया जाता है? उनको ट्रेस एक आईपी एड्रेस होता है, उसी से ट्रेस होते हैं लोग, ठीक है ना। और तो इसका जो आंसर रहेगा आपका वो आईपी एड्रेस रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पंद्रहवें क्वेश्चन पे अपने, फिफ्टींथ क्वेश्चन हमारा। देखो अभी मैंने डिस्कस किया था just, which one of the following statement is correct. एक केबी में कितने बाइट्स, इतने बाइट्स हैं, एक एमबी में इतने बाइट्स हैं, एक एमबी में इतने किलो बाइट्स हैं, या एक केबी में इतने बाइट्स हैं। तो उसका आंसर बता दो, सिंपल सा है, अभी जस्ट डिस्कस किया था कि एक केबी में हमारे इतने बाइट्स होते हैं, तो एक हज़ार चौबीस बाइट्स होंगे एक केबी में, ठीक है। और एक एमबी में कितने केबी होंगे, तो एक हज़ार, ये एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस पे ही चलता रहता है, ठीक है, इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना है। Question number sixteen, USB is a device used to store data and it stand for. USB की फॉर्म पूछ लिए, यूनिवर्सल। सबसे पहले तो मैं बता दूं you for universal, universal से याद रखना है हमें, ये अनलिमिटेड कुछ नहीं है, तो दो ऑप्शन काट दो बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद जो है बस आएगा, बस तो सब में ही लिखा हुआ है। सीरियल आएगा या सर्विस आएगा? सीरियल आएगा। Universal serial bus, service bus नहीं है ये, ठीक है, सीरियल बस है, यूनिवर्सल सीरियल बस। यूएसबी आपको पता होगा क्या होता है, यूएसबी पोर्ट होता है आपकी ये जो पेन ड्राइव वगैरह है, ये सारी चीज़ यूएसबी पोर्ट कहलाती है। तो यूनिवर्सल सीरियल बस इसकी फुल फॉर्म होती है। Question number seventeen, Software is a set of program which is designed to perform a well defined function, and there are two types of software, application and system. The following are the application software except. इन चारों में से तीन तो आपके जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, एक चौथा जो है वो कौन कौन सा नहीं है वो बताना है। तो माइक्रोसॉफ्ट दिया हुआ है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल दिया हुआ है, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट दिए हुए हैं, सारे जो हैं माइक्रोसॉफ्ट विंडो के आ, आपके सॉफ्टवेयर हैं। और जो ये माइक्रोसॉफ्ट विंडो दिया हुआ है ये एक्चुअली में ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओएस है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम कहलाता है। जो मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था कि एप्पल का आईओएस होता है, विंडो होती है आपकी माइक्रोसॉफ्ट की, एंड्रॉयड होता है आपका, या और भी अलग तरीके से लिनक्स, हमने वहाँ पे जो लिनक्स वाले क्वेश्चन में हमने कहा था, तो Linux is also a operating system. तो यहाँ पे ये तीनों जो हैं ये एप्लीकेशंस हैं, और ये जो माइक्रोसॉफ्ट विंडो है ये हमारी क्या कहलाती है, ये हमारी कहलाती है ऑपरेटिंग सिस्टम। तो इसका आंसर डी हो गया क्योंकि ये अलग है, ओड वन आउट हो गया एक तरह से। हाँ जी, यहाँ पे देखा हुआ है G P E G seen with the J P G और जेपैग। अपना अगर किसी को थोड़ा बहुत पता हो तो जो हमारे फोटोज वगैरह होते हैं ना वो जेपीजी वगैरह में होते हैं, ठीक है। फोटोज जो होती है, इमेजेस जो होती हैं वो जेपीजी में होती है। अलग अलग बहुत सारे फाइल नेम है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो है इसमें जेपीजी है। तो इसी में जेपीजी की फुल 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 फॉर्म पूछी हुई है, तो मैं फुल फॉर्म बता दूं आपको, नहीं पता होगी बहुत सारे लोगों को। जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप इसका आंसर है। इसमें सिर्फ जे पी ई जी की फुल फॉर्म पूछी है, what does J P E G stand for, तो जॉइंट फोटोग्राफिक एक्सपर्ट्स ग्रुप, ये इसका आंसर रहेगा, ठीक है। चलो जी 19 पे आते हैं। 19 में आपसे पूछा है कि S D card is a memory card used in electronic equipments including digital camera and cell phones, what does S D card stand for. तो ये जो आपको पता होगा एस डी कार्ड होता है अपने पास अलग से जो लग जाता है, मेमोरी कार्ड जिसे हमको कहते हैं, ठीक है ना, अलग से होता है। तो वो क्या होता है, वो सिक्योर डिजिटल होता है, स्कैन डिस्क होती है, शॉर्ट ड्राइव होता है, या स्लॉट डिस्क होती है। इनमें से क्या आंसर रहेगा, ठीक है। तो इसका आंसर एस डी की फुल फॉर्म जो है, एस डी कार्ड की फुल फॉर्म सिक्योर डिजिटल रहती है, ये आंसर है, ये ध्यान रखना है। इसमें भी बच्चे गलती करते हैं, इसमें क्या स्लॉट डिस्क लगाते हैं या स्कैन डिस्क लगा देते हैं। Last question of tonight is control plus Z is used for. ये जो शॉर्टकट है किस चीज़ के लिए यूज़ होता है, ये डिलीट के लिए यूज़ होता है, अंडू के लिए यूज़ होता है, पेस्ट के लिए या कॉपी के लिए। मैं बता दूँ डिलीट तो मिटाना होता है, पेस्ट होता है कि एक चीज़ को यहाँ से पेस्ट करके इस फाइल से और यहाँ पे कॉपी कर देना, कॉपी करके पेस्ट कर देना, मतलब पेस्ट करना होता है चिपकाना कहीं भी, मतलब मैंने कहीं से कॉपी या कट किया है तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर सकता हूँ। और कॉपी का मतलब तो पता ही है कि, तो मैं इनके आपको सबके बता देता हूँ। कंट्रोल जेड का जो है वो अंडू होता है, ठीक है ना, कंट्रोल प्लस पी होता है आपका पेस्ट का, कंट्रोल प्लस सी होता है आपका कॉपी का। तो इसी तरीके से बहुत सारे हैं और ये हम एक क्लास में ना डिस्कस कर लेंगे। कंट्रोल प्लस जेड बहुत ही कॉमन है, पेपर्स में आता रहता है, इसलिए मैंने यहाँ पे क्वेश्चन ले लिया था इसका। और इसका कंट्रोल प्लस जेड का रहता है हमारा अंडू। अंडू मतलब होता है जो चीज़ कोई एक डिलीट कर दिया आपने एक बार, वो वापस आ सकती है कंट्रोल प्लस जेड दबा के, ठीक है ना। तो ये चीज़ मैं सारी करके भी दिखाऊंगा आप लोगों को, कब करके दिखाऊंगा, नेक्स्ट क्लास में हम इसका एक लाइव सेशन रखेंगे इसी तरीके से कि मैं वहाँ काम कर रहा हूँ कुछ और मैं आपको बताता रहूँगा कि मैंने अब ये किया ये किया है। उसमें स्लोट्स देख लेंगे कि कितने से, जैसे आपका एम एस ऑफिस में जो है एट से सेवेंटी टू तक होता है आपका, मैंने बताया है कि एट से नाइन्टी सिक्स में पावर पॉइंट में होता है, एक्सेल्स में क्या अलग अलग होते हैं। इस तरीके की हम अपनी जो है नेक्स्ट क्लास रखेंगे कंप्यूटर की। आई होप आपको ये ट्वेंटी
करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, which of the following has the smallest storage capacity. अब यहाँ पे तीन चार नाम दिए हुए हैं, आपने सारे नाम सुने होंगे। जिप फाइल, जिप डिस्क होती है जो आपने सुनी होगी, हार्ड डिस्क सुनी होगी, फ्लॉपी डिस्क सुनी होगी और सीडी सुनी होगी। ये चारों चीजें आपने सुनी हुई हैं। तो इन चारों में से सबसे कम स्मॉलेस्ट स्टोरेज किसमें होती है? तो मैं आपको बता दूं, सबसे कम इन चारों में अगर देखा जाए तो वो होती है फ्लॉपी डिस्क में, और हार्ड डिस्क में होती है सबसे ज्यादा। हार्ड डिस्क तो आप कितनी भी टीबी की कर लो, हार्ड डिस्क आपने देखी होगी, टीबी में भी आती है हार्ड डिस्क वगैरह, ठीक है ना। जिप फाइल जो है इससे आपकी फ्लॉपी डिस्क से बड़ी होती है और सीडी भी आपकी फ्लॉपी डिस्क से बड़ी होती है। तो फ्लॉपी डिस्क हमने आज क्या सीखा कि फ्लॉपी डिस्क की जो स्टोरेज होती है कंपेरेटिवली इन सबके सबसे कम होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, अपने सेकंड क्वेश्चन पे आज के। हाँ जी, second question, yes. The speed of a clock frequency of a microprocessor is measured in. ये क्वेश्चन मैंने कहा था ना, कुछ क्वेश्चंस बहुत ही, जैसे पहला क्वेश्चन आपको बहुत ही बेसिक लगा होगा और ये जो सेकंड क्वेश्चन है ये आपको लगा होगा थोड़ा सा हाँ एडवांस की तरफ हम चल रहे हैं। तो मैंने कहा है कि हम आज की जो हमारी वीडियो रहेगी वो बेसिक टू एडवांस रहेगी, क्योंकि सारे के सारे दस के दस क्वेश्चन आपके बेसिक्स नहीं आने वाले, कुछ चीजें आपसे एडवांस भी पूछी जा सकती है। तो इसमें पूछा है कि the speed of a clock frequency of a microprocessor is को इज मेजर्ड इन. तो इसका आंसर मैं बता दूं आपको हर्ट्ज है, ठीक है, ये याद रखना है आपको। सीपीएस बिट्स या बाइट्स नहीं है, ये बिट्स एंड बाइट्स तो आपको पता होगा क्या चीजें होती हैं। ये होती है आपकी केबी एमबी वाली चीज होती है, केबी एमबी जीबी वाली, ठीक है ना। तो ये अलग है, इसका आंसर हर्ट्स रहेगा, हर्ट्स में मेजर होता है माइक्रो प्रोसेसर का जो क्लॉक फ्रीक्वेंसी होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड लेते हैं आज का। हाँ जी, which type of memory holds the program to start up the computer? ये बहुत important, one of the important questions है कि जब हम स्टार्ट करते हैं कोई भी प्रोग्राम कंप्यूटर में तो किस टाइप की जो मेमोरी है वो होल्ड करती है उसको प्रोग्राम को। तो इसका आंसर है रोम, ठीक है, रैम नहीं है, रैम और रोम में आपको फंसना नहीं है। इसका आंसर होगा आपका रोम। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। और इनकी फुल फॉर्म्स जो है आप साथ साथ में, अगर आपको नहीं पता है तो गूगल वगैरह करके साथ साथ में अपने नोट्स में लिखते रहो। रैम आती है, रोम आती है, यूआरएल आता है, डब्ल्यू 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 आता है। कुछ चीजें मैं आपको अपनी पहली वीडियो में बता चुका हूं, कुछ आगे आती रहेंगी, बट स्टिल मैं क्या कहता हूं कि आप सबसे बड़ी ज्ञानी हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है ना। तो हमें तो पढ़ाई करनी है जितनी करनी है, वो चाहे आपको नेट से मिल रही है, बुक से मिल रही है, मुझसे मिल रही है, किसी और से मिल रही है, लेते रहो और उस ज्ञान को अपना बढ़ाते रहो। अगर यहाँ पे कुछ भी आया है एक भी, जैसे मैं, मैं यहाँ पे आपको रोम की फुल फॉर्म बता सकता था, रैम की बता सकता था, लेकिन क्या होगा उससे वीडियो थोड़ी लंबी हो जाएगी, है ना। और इस चीज को आपको समझना होगा कि जो भी चीज आपके सामने आती है आप उसको खुद भी ढूँढने की कोशिश करें। Question number fourth, what type of devices are computer speakers और हेडफोन्स? जो हेडफोन्स और कंप्यूटर स्पीकर्स होते हैं वो इनपुट डिवाइस होते हैं, आउटपुट डिवाइस होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, स्टोरेज होते हैं। सिंपल सा है भैया, आउटपुट डिवाइस होते हैं वो। इनपुट डिवाइस आपके जैसे माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, ये सब कुछ इनपुट डिवाइसेस होते हैं, कुछ आउटपुट डिवाइसेस होते हैं, ठीक है ना। तो ये चीजें भी आप देख सकते हैं। इसका आंसर हो गया हमारा आउटपुट डिवाइस। क्वेश्चन नंबर फाइव लेते हैं। Yes, which type of network would use phone lines? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एडवांस टाइप क्वेश्चन है ये, ठीक है, बेसिक क्वेश्चन नहीं है, आपको ज्यादा नहीं मिलेगा ये कहीं। Which type of network is used when we are using phone lines? कौन सा होता है? तो ये होता है वैन। इसमें लैन और वैन में लोग फंस जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि यूज फोन लाइंस वाला जो है वो वैन है, ठीक है, डब्ल्यू ए एन। और आ, मैं आपको अगर इसका फुल फॉर्म भी बताऊं तो वैन की फुल फॉर्म रहती है आपकी वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है ना। WAN stands for wide area network. ये चीज आप लोगों को ध्यान रखनी है। इट इज अबाउट कि जब हम लोग आ, क्या करते हैं, फोन का यूज करते हैं। और अगर मैं कहूं आपसे कि what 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 stands for LAN, तो LAN stands for local area network, ठीक है ना। तो ये कुछ चीजें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, अपने नोट्स में बनानी है, क्योंकि इनकी भी फुल फॉर्म आ सकती है, कुछ भी आ सकता है वहां पे, है ना। एक ही क्वेश्चन से दो दो तीन तीन क्वेश्चन निकलते हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूं आपको कि कुछ चीजें हैं जो आपको अपने आप भी करनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स लेते हैं अपना। What is the name of the program that controls the computer? जो कंट्रोल करता है कंप्यूटर को, इट इज ऑपरेटिंग सिस्टम. आपको पता होगा ब्राउजर क्या होता है, नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। ब्राउजर होते हैं आपके जैसे कि आ, आ, क्या होते हैं, गूगल हो गया एक ब्राउजर आपका, ई ये ई वाला जो सिंबल होता है ना, इंटरनेट एक्सप्लोरर, वो एक ब्राउजर हो गया, या आपका फायरफॉक्स हो गया, वो ब्राउजर हो गया। ब्राउजर अलग चीज होती है। अब एप्लीकेशन प्रोग्राम क्या होते हैं, जैसे ये हो गया आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, पावर पॉइंट हो गया, एक्सेल हो गया, ये आपके सारे एप्लीकेशन प्रोग्राम्स हैं। और ऑपरेटिंग सिस्टम्स मैंने अपनी पुरानी जो हमारी फर्स्ट वीडियो थी कंप्यूटर की, उसमें बड़े अच्छे से चीज, बड़े अच्छे तरीके से समझाया था, तो वो जाके देख लेना, आपको समझ आ जाएगा। तो what is the name of the program that controls the computer? It is operating system. Operating system मैं यहाँ पे बता देता हूँ आपको क्या होता है। आ, ये होते हैं आपके जैसे, हम्म, विंडोज हो गई है ना, उसके बाद आपका जैसे एप्पल का एक ऑपरेटिंग सिस्टम है उनका अपना, देन फिर एंड्रॉइड एक ऑपरेटिंग सिस्टम, अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं बहुत सारे। और ये मैंने अपनी पहली वीडियो में बहुत अच्छे से बताया हुआ, आप वहां जाके इसको देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ पे आते हैं। Which of the following represent 1 billion characters? सबसे पहले तो ये देख लो कि भैया 1 बिलियन कैरेक्टर्स क्या होते हैं। एक बार इस क्वेश्चन को ना खुद करके देखो और मेरे को आंसर बताओ उसका क्या हो सकता है, ठीक है, जल्दी से, क्योंकि आपको ध्यान हो ये चीजें हमने डिस्कस की थी, ये चीजें हमने डिस्कस की हुई हैं। 1 बिलियन में पहले तो कोई बता सकता है मेरे को जीरो कितनी होती है? हाँ जी, बिलियन पूछा, मिलियन नहीं पूछा है यहाँ पे। Yes they are, uh, right, there are 9 zeros in billion. अच्छा एक चीज मैं आपको बता दूं यहाँ पे साथ साथ में, जहां पे बिलियन होती है वहां पे 9 जीरोस होती हैं, ठीक है, और जहां मिलियन आता है वहां पे 6 जीरोस होती हैं। तो एक चीज समझ लो कि 9 बिलियन को हम क्या कहते हैं, बिलियन को अगर 9 जीरोस होंगी तो बिलियन को क्या कहेंगे हम, 100 करोड़, क्योंकि 100 तो यही हो गया और उसके बाद 7 जीरो, 4 5 6 7, ठीक है। और मिलियन को क्या कहेंगे हम, 10 लाख। क्यों कहेंगे 10 लाख? क्योंकि 5 तो लाख पे आ गई और 10 ये हो गया, सही है ना। तो ये चीज ध्यान रखनी है, मिलियन जो होते हैं वो 10 लाख होते हैं, 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो गए यूट्यूबर्स मोस्टली ये चीज होती है, और बिलियन में 100 करोड़ होते हैं। तो भैया इन्होंने पूछा है कि which of the following represent 1 billion characters, 1 billion characters मतलब कि 100 करोड़ कैरेक्टर्स कौन रिप्रेजेंट करता है? हम्म, आंसर दिया कुछ लोगों ने, गीगाबाइट, जीबी, इसका ध्यान रखना है, ठीक है ना। इसका आंसर गीगाबाइट है, जीबी है। जितने लोगों ने आंसर सही दिया है अच्छी बात है। उसके बाद आते हैं जी क्वेश्चन नंबर 8 पे, dot matrix is a type of. Simple बता देता हूं, प्रिंटर का एक टाइप होता है डॉट मैट्रिक्स, ज्यादा इसमें समझने की जरूरत नहीं है, एक सिंपल सा कंटेंट वाला क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर 9 पे आते हैं। A barcode reader is an example of barcode reader. अब बारकोड रीडर क्या होता है? आपने देखा होगा कि बारकोड होते हैं, जैसे आप फोन पे वगैरह आजकल पेमेंट करते हैं ना, तो बार, बारकोड को स्कैन करके करते हैं। बारकोड को, आप बारकोड पे अपना फोन लगाते हैं और उसके बाद वो पेमेंट का आ जाता है कि हाँ भाई इसको होनी है, इसको होनी है। कुछ लोग समझ पा रहे होंगे जिन लोगों ने की है। कुछ ऐसा ऐसा होता है ना, ऐसा एक बॉक्स बना होता है जिसमें ऐसे ऐसे कुछ कैरेक्टर्स बने होते हैं, दैट इज बारकोड। अब है क्या कि बारकोड स्कैनर, जो बारकोड रीडर होता है, इज एन एग्जाम्पल ऑफ, ये क्या है इसका आंसर? तो ये इनपुट डिवाइस होता है, आउटपुट डिवाइस नहीं होता है। जो बारकोड रीडर होता है वो एक इनपुट डिवाइस होता है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Question number 10, what is the major feature of the WWW World Wide Web that makes it simple to learn and use? ठीक है, इसका आंसर होगा आपका डाटाबेस इंटरफेस। कि, अ, इन्होंने पूछा what is the major feature of, मतलब कि सबसे मेन फीचर क्या है डब्ल्यू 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 जब हम यूज करते हैं, कोई भी चीज को सिंपल तरीके से समझना और उसको यूज करना, ठीक है ना। तो ये डाटाबेस इंटरफेस हो जाता है उसका, ग्राफिकल और ये ग्राफिकल यूजर इंटरफेस और टेक्स्ट इंटरफेस नहीं होगा इसका, पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल वगैरह ये नहीं होगा। तो सिंपल सा ध्यान रखना है कि जो डब्ल्यू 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 हम यूज करते हैं ये डाटा इंटरफेस इंटरफेस के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ ले लेते हैं अपना फटाफट। Which of the following represent the fastest data transmission speed? अब इनमें से आपने सुना होगा कि भाई तेरी स्पीड, अ, अ, केबीपीएस में आ रही है, मैं जीबीपीएस, मतलब आपने सुनी होगी इस चीज कि जब हमारा फोन जो है कम स्पीड में काम करना शुरू कर देता है तो कुछ लोगों के ऊपर फोन में आता लिखा हुआ आता है केबीपीएस की स्पीड आ रही है, एमबीपीएस की स्पीड आ रही है, फलाने की स्पीड आ रही है। तो इनमें से पूछा कि सबसे तेज इनमें से कौन सा है, तो सबसे तेज मैं बता दूं आपको जीबीपीएस होता है। जीबीपीएस के बाद आपका एमबीपीएस होता है, फिर केबीपीएस होता है, फिर B-, बीपीएस कुछ होता ही नहीं है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखनी है। जीबीपीएस सबसे ज्यादा होता है, फिर एमबीपीएस, फिर केबीपीएस। ओके, चलिए, और ये होता है जीबी पर सेकंड, इतना पर सेकंड चल रहा है, मतलब कि पर सेकंड में एक जीबी डाउनलोड हो रहा है, पर सेकंड में एक केबी डाउनलोड हो रहा है, पर सेकंड में एक एमबी डाउनलोड हो रहा है या अपलोड हो रहा है, जो भी उसकी अपलोड और डाउनलोडिंग स्पीड अलग-अलग तरीके से होती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ लेते हैं। Again a very important question, बहुत ही कम देखने को मिलेगा। The capacity of 3.5 inch floppy disk is, कितनी कैपेसिटी होती है 3.5 इंच, अ, फ्लॉपी डिस्क में? अ, 1.00 MB, 1.44 GB, 1.40 GB या 1.44 एमबी। तो इसका आंसर होगा आपका, अ, 1.44 एमबी ओनली, ठीक है, याद रखना है, अपने नोट्स में अच्छे से लिख लो। क्वेश्चन नंबर थर्टींथ, जी हाँ, Which of the following refers to the fastest, biggest and most expensive computers in the world? They are super computers. Simple सा एक आंसर है इसका, याद रखना है कि fastest, biggest and most expensive computers in the world are super computers, not notebook, la-, laptops or personal computer. It is super computers. Question number 14th. The process of a computer receiving information from a server on the internet is known as. समझना फिर से कि प्रोसेस, uh, ऑफ अ कंप्यूटर, कौन सा एक प्रोसेस है कंप्यूटर का जो रिसीव करता है information from a server of internet. Internet server जो चलता है, इंटरनेट जो हम चलाते हैं एक सर्वर के थ्रू चलता है वो, तो वहां से रिसीव करने वाली कौन सा ऐसा प्रोसेस होता है जो कंप्यूटर कर रहा होता है रिसीव, वो होती है आपकी डाउनलोडिंग। ठीक है, इसका आंसर डाउनलोड होगा। हम कोई भी चीज डाउनलोड करते हैं तो वो चीज वो रिसीव कर रहा होता है और डाउनलोड कर लेता है कंप्यूटर खुद इंटरनेट सोर्सेज से।
देन उसके बाद आता है the rectangular area of a screen of the screen that displays a program, data और any information is called, it is a window. Okay, ये एक विंडो होती है। अब मैं बताता हूं आपको, ये कहना चाह रहे हैं कि आपके स्क्रीन पे ना ऐसे एक रेक्टेंगुलर दिखाई देता है। आप लैपटॉप खोलेंगे, कुछ भी, अ, कंप्यूटर खोलेंगे, मॉनिटर, वो रेक्टेंगुलर शेप में होता है। तो उसमें जो भी चीजें होती हैं, आपकी इंफॉर्मेशन होती है, आपके प्रोग्राम जो भी चल रहा होता है, आपका कोई भी डाटा होता है, तो उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं विंडो। इस चीज को ध्यान रखना है, ठीक है ना। विंडो होती है। और कोई भी अगर जैसे आप, आ, आ, क्या कहते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल रहे हैं, वो एक विंडो होगी। आप पावर पॉइंट खोल रहे हैं, वो एक विंडो होगी। आप कोई मूवी देख रहे हैं, वो एक विंडो होगी। तो ये सारी चीजें जितनी भी होती हैं, हम लैपटॉप में या कंप्यूटर में काम करते हैं, वो विंडोज होती हैं सारी, ठीक है ना। उसके बाद ब्राउजर खोलेंगे, अगर गूगल वगैरह खोला हुआ आपने तो वो ब्राउजर हो जाएंगे अलग अलग, ठीक है। ये चीज हमें ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो अब जो लोग कंप्यूटर यूज करते हैं पहले से, उन लोगों के लिए चीजें बहुत ईजी हैं, लेकिन जिन लोगों ने कंप्यूटर यूज नहीं किया है और वो थोड़े से अनकंफर्टेबल होते हैं कंप्यूटर को यूज करने में, तो उन लोगों के लिए थोड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे हो सकती है समझने में, ठीक है ना। तो भाई केवीएस ने जब भी दस नंबर का दे दिया, क्योंकि क्या कहते हैं केवीएस में बहुत काम होता है कंप्यूटर पे, आपको सारा मोस्टली काम एक्सेल्स फॉर वर्ड में ही करना होता है, आपको पावर पॉइंट्स बनानी होती है बच्चों को पढ़ाने के लिए, तो इन्होंने इसीलिए इसको दस नंबर का कर दिया कि जितने भी कैंडिडेट्स आए हमारे पास, जितने भी टीचर्स हैं, एटलीस्ट उन्हें कंप्यूटर की नॉलेज तो होनी चाहिए। हाँ जी, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन आते हैं। An error is known as, मतलब एक एरर को हम और क्या कहते हैं, इसको बग भी कह सकते हैं, ठीक है। इसका आंसर डी है, सिंपल सा याद करो, बग जो है वो एक एरर ही होता है, उसको एरर को बग भी कहा जा सकता है। Question number seventeen, Microsoft Word is an example of, मैंने अभी जस्ट ये चीज आपसे डिस्कस की है, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको ये चीज बताई थी कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जो है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है। ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने बता दिया था आपको क्या होता है, ठीक है। इनपुट डिवाइसेस आपको पता है, प्रोसेसिंग डिवाइस आप रहने दो, इसको छोड़ो। तो जितने भी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, पावर पॉइंट है, एक्सेल है, फोटोशॉप है, ये सारे क्या हैं, ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स हैं। तो इन चीजों को ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन पे आते हैं अपने। A series of instructions that tells a computer what to do and how to do it is called. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, again a very important question. मतलब कि कोई भी इंस्ट्रक्शंस हम देते हैं कंप्यूटर को कि आपको क्या करना है, कैसे करना है, कब करना है, वो किसके थ्रू करते हैं, वो हम एक प्रोग्राम के थ्रू करते हैं। आपने देखा होगा ना कि प्रोग्रामर्स होते हैं, भाई प्रोग्राम बना रहे हैं कोई भी, है ना। जैसे मैं कह रहा हूं कि पबजी अब इंडिया में बैन हो गया, ठीक है, तो उसका एक प्रोग्राम जरूर बना होगा, तभी वो उस तरीके से वर्क कर रहा है कि कहाँ पे वो गन उठाएगा, कहाँ पे वो फायर करेगा, कहाँ पे क्या करेगा। तो एक प्रोग्राम, कोई भी चीज जो है उसको इंस्ट्रक्ट करने के लिए एक सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती है जिसको हम प्रोग्राम कहते हैं। जो मतलब जैसे अभी ये कर्सर यूज हो रहा है ना, मेरा कर्सर भी चल रहा है इस पे, तो एक प्रोग्राम है इसके अंदर, मेरे लैपटॉप के अंदर एक प्रोग्राम है, उसके थ्रू ही अगर मैं लेफ्ट जा रहा हूं तो लेफ्ट जा रहा है, राइट जा रहा है तो राइट जा रहा हूं तो राइट ये शो कर रहा है ना। तो ये सारा एक प्रोग्राम होता है। तो इस प्रोग्राम को ही हम सीरीज ऑफ इंस्ट्रक्शंस कहते हैं, जो कि कंप्यूटर को बताता है कि भैया कैसे करना है और क्या करना है।
Question number 19th, yes, a word in a web page that when clicked opens another document is called hyperlink. एक आपने देखा होगा, एक कोई भी ना लिंक आ जाता है, जैसे हम उस पर क्लिक करते हैं, आपको सबको पता होगा ये। जैसे आप मेरी वीडियो का भेजता हूं, मैं यूट्यूब का ना आपका, आपके पास आता है, मेरी वीडियो का एक लिंक आएगा, उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो एक अनदर डॉक्यूमेंट एकदम से आप क्या करते हैं, आप मेरे पेज पे आ जाते हैं, तो उस चीज को हाइपरलिंक बोला जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, और हम डेली टू डेली लाइफ में इसको यूज कर रहे हैं। मैं डेली आपको लिंक ही तो भेजता हूं अपने यूट्यूब, अ, वीडियो का, जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, वैसे तो आप अपने व्हाट्सएप में होते हैं, लेकिन जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं आप कहां पहुंच जाते हैं, आप पहुंच जाते हैं सीधा मेरे यूट्यूब चैनल पे, तो उसको हाइपरलिंक बोला जाता है। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी लेते हैं, लास्ट क्वेश्चन लेते हैं आज का। Which of the following is an example of connectivity? अब भैया ये ऑप्शन पढ़ लो और उसके बाद अपने आप आप आंसर दे दोगे। कनेक्टिविटी का इनमें से कौन सा एग्जांपल है? Internet, floppy disk, power cord या डाटा? सिंपल सा आंसर है भैया, इंटरनेट से हम कनेक्टिविटी होती है। अगर हम व्हाट्सएप से बात कर रहे हैं तो इंटरनेट के थ्रू कर रहे हैं, अगर इंटरनेट नहीं होगा तो हम व्हाट्सएप पे बात नहीं कर सकते, हमारी कनेक्टिविटी नहीं हो सकती, ईमेल्स नहीं हो सकते हैं बिना इंटरनेट के, ठीक है ना। सिर्फ फ्लॉपी डिस्क से नहीं होंगे, फ्लॉपी डिस्क तो फिजिकली आपको देके जानी पड़ेगी, डाटा आपको पेन ड्राइव में, अ, फिजिकली देके जाना पड़ेगा, लेकिन इंटरनेट के थ्रू आपकी कनेक्टिविटी हो जाती है यहां से बैठे हुए वहां तक। तो कनेक्टिविटी का यहाँ पे एग्जांपल जो है वो इंटरनेट है। हाँ जी, कैसे लगे आपको आज के 20 क्वेश्चन, जरा नीचे बता दो, ठीक है। और ये भी बता दो अगर आप ये 20 क्वेश्चंस थे, अगर इनमें से कितने आपको आते थे, मतलब कितनों के आंसर आपको पता थे, तो आपको इससे क्या होगा कि ये पता लग जाएगा कि भैया कंप्यूटर की नॉलेज एक्चुअली कितनी है आपको, ठीक है ना। और भाई लोगों, अ, वीडियो लेट होने का रीजन यही है इस टाइम पे, क्योंकि ये 20 क्वेश्चन आपके लिए तो सिर्फ 20 होते हैं, लेकिन मेरे लिए होते हैं 200 क्वेश्चन या 200 से भी ज्यादा। मैं आपको कुछ भी कचरा या वैसे नहीं देना चाहता कि मैं मेरा जो मन करे। आप गूगल चले जाओ, अभी कर लो गूगल या कोई भी बुक ले लो जाके, उसमें आपको इस तरीके के क्वेश्चंस मिलेंगे जिनका कोई सर पैर नहीं है, जिनका कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो हमारा यहाँ पे मोटिव ये रहता है सिर्फ कि आपको बेस्ट मिले, जो भी मिले। आप पिछले 20 क्वेश्चन उठा के देख लेना कंप्यूटर के, और ये 20 उठा के देख लेना, आपको क्वालिटी अलग ही नजर आएगी कि हाँ these are the questions which can come in the exam. इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं आएंगे, बिल्कुल आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस, लेकिन कंप्यूटर की आप बुक ले लो अभी मार्केट में जाके, आप शुरू के 3 पेज पढ़ोगे आपके सर में दर्द हो जाएगा, भैया ये लिखा क्या है, ये है क्या। तो मेरी मेहनत इसमें 3-4 घंटे की लग गई आज सिर्फ इन 20 क्वेश्चनों में कि अच्छे क्वेश्चन आपको प्रोवाइड हो सके। तो भाई लोग अ, बताओ वीडियो कैसी लगी और आपको 20 में से कितने, अ, क्वेश्चन आते थे, ठीक है। और फिर अपना वही, अ, कल की, अ, शाम को 6 बजे करंट अफेयर्स की वीडियो, और मैं कल रात को कोशिश कर रहा हूं कि एक, अ, prt और एक tgt पे अलग एक एक दिन एक ऐसी वीडियो बनाई जाए जिसमें आप लोगों को ये बताया जाए कि आपको तैयारी कैसे करनी है, कहां से करनी है, क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे से बहुत ज्यादा पूछा जाता है, specially for prt and tgt, ठीक है। और एक और चीज, बच्चे कहते हैं कि सर सीडी पे आप फोकस नहीं कर रहे हैं। सीडी पे फोकस नहीं करने का रीजन मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे अभी।
रीजन ये है कि आपकी पैडागोजी जो है वो 20 नंबर की आती है, ठीक है, बात समझना है यहाँ पे, आपकी पैडागोजी जो है वो 20 नंबर की आती है और लास्ट ईयर का क्वेश्चन पेपर उठा के देखना, सीडी जो है ना सिर्फ एक नंबर की आई हुई है उस 20 में से। रीजन यही है, पहले मेरे को भी लगा था कि हाँ 20 नंबर की सीडी और पैडागोजी है तो ध्यान देना चाहिए, मैंने इसीलिए प्याजे स्टार्ट किया था, लेकिन जब मैंने जाके देखा उसको अच्छे से तो जो पैडागोजी है उसमें वो सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन ज्यादा पूछ रहे हैं। That is not child development, that is not CD, that is pedagogy, pedagogy है, ठीक है। इस चीज को हमें समझना है। तो वो एक अलग तरीके की सिचुएशन है, अलग तरीके का काम है, और वो फिर मैं आपको धीरे धीरे बता दूंगा। हमारा फोकस अपना वही रहेगा, 20 प्लस 20 प्लस 20। सबसे ज्यादा फोकस जो मैंने हमेशा कहा आपको, ईवीएस, मैथ्स और साइंस पे, ये हमारा सबसे ज्यादा फोकस रहेगा। इन इन्हीं पे हमें कमांड करनी है, इन 60 में से हमें 55 नंबर स्कोर करने हैं prt में। उसके बाद बाकी बचे हुए नंबर जो हैं आपके 90 नंबर, उसमें से गारंटी मैं आपको 70 नंबर दिला दूंगा आराम से, ठीक है ना। 60 से 70 नंबर के बीच में हम आ जाएंगे, लेकिन यहां पे एक बार 55 कर लो, क्योंकि ये यही 60 नंबर है जो आपके इंटरव्यू में जाने का रास्ता खोलेंगे, ठीक है जी। चलिए फिर आज के लिए इतना ही है, और अब मिलते हैं अपन कल, और कोशिश रहेगी कि आपकी prt पे how to prepare for prt exam in KVS, इस पे वीडियो बना के मैं लेके आऊं। Okay, thank you everyone, then bye, take care, good night.